ओम शांति। 31 जनवरी 2022। बाबा के महावाक्य। मीठे बच्चे, अब सच की वार्तालाप करनी है। तुम जज कर सकते हो कि राइट क्या है और रॉन्ग क्या है। प्रश्न, अंतर्यामी बाप दुनिया के सभी बच्चों के अंदर की कौन सी बात जानते हैं? उत्तर, बाप जानते हैं कि इस समय सभी में पांच भूत प्रवेश हैं। रावण सर्वव्यापी है। तुम बच्चों ने तो पांच भूतों का दान दिया है, लेकिन कभी कोई वापस ले लेते हैं। माया की बहुत कड़ी बॉक्सिंग है। बार बार हारने से कमजोर हो जाते हैं, इसलिए बाबा कहते, बच्चे दान देकर फिर वापस नहीं लेना है। माया से हारना नहीं। अमृत वेले उठ बाप को याद करना तो भूत भाग जाएंगे। गीत, निर्बल से लड़ाई बलवान की। ओम शांति। देखो कैसा गीत बनाया हुआ है, परंतु समझते कुछ भी नहीं है। जैसे गीता भागवत आदि बनाए हुए हैं, परंतु समझते कुछ भी नहीं। अभी तुम बच्चे इन सब का अर्थ समझते हो। तूफान और दीवे की कहानी कैसे बनाई है, मनुष्य तो ऐसे ही सुन लेते हैं। तुम पूरे अर्थ को जानते हो। बात यहाँ की है। छोटा दीवा तो क्या, माया का तूफान ऐसा है जो बड़े बड़े दीवे को बुझा देता है। कभी मुरझा जाते हैं, योग कम हो जाता है। योग को घृत कहेंगे। जितना योग लगाएं उतनी ज्योति जगी रहे। तो यह बात अभी की है। आत्माओं की ज्योति जगाने के लिए क्षमा को आना पड़ता है, जिसको ही परमात्मा कहा जाता है।
परवाने भी मनुष्य के लिए कहेंगे। तुम कहेंगे परम पिता परमात्मा हमारे सामने हाजिर है। हम आंखों से देखते हैं, उनका शारीरिक नाम नहीं है। शिव तो निराकार है और नॉलेजफुल है। नॉलेज दे रहे हैं, इसलिए तुम कहेंगे हम हाजिर देखते हैं क्योंकि उनसे हम नॉलेज लेते हैं। सुनाने वाला है शिव। मनुष्य कहते हैं परमात्मा हाजिरा हजूर है, परंतु पूछो कहाँ है? कहेंगे सर्वव्यापी है। यह तो बात ही नहीं ठहरती। वह आकर राजयोग सिखलाते हैं। तुम जानते हो शिव बाबा हमको पढ़ा रहे हैं। जरूर आंखों से देखेंगे ना, आत्मा भी है ना। तुम कहते हो हम आत्मा हैं। जरूर स्टार मिसल है, देखने में भी आती है। खुद आत्मा कहती है मैं स्टार हूँ, बहुत महीन हूँ। आत्मा भ्रकुटी के बीच में रहती है, यह भी जानते हैं। कोई कहते हम कैसे माने? अच्छा भ्रकुटी में नहीं समझो, आंखों में है, कहाँ ना कहाँ है तो सही ना। आत्मा ही कहती है यह मेरा शरीर है। भ्रकुटी शुद्ध स्थान है, इसलिए आत्मा का निवास स्थान यहाँ दिखाते हैं। टीका की निशानी भी यहाँ दी जाती है। आत्मा कहती है मैं एक शरीर छोड़ दूसरा लेती हूँ। इसमें संशय की तो कोई बात नहीं। आत्मा याद करती है परम पिता परमात्मा को। अब बाप ने याद दिलाई है, तुम्हारा पार्ट पूरा हुआ है, तुम पतित बन गए हो, तुमसे सारी नॉलेज निकल गई है, यह भी पार्ट है। किसको दोष नहीं दे सकते। आत्मा कहती है हमारे में चौरासी जन्मों का पार्ट है। ड्रामा अनुसार चौरासी जन्म भोगने ही पड़ते हैं, पतित होना ही पड़े। यह अभी तुम जानते हो जब समझाया जाता है।
तुम कहते हो, बाबा, बरोबर ड्रामा में तो पार्ट ही मेरा है। आपने समझाया है, यह अनादि ड्रामा है। हम ड्रामा के परवश हैं। अभी तुम ईश्वर के वश हो तो ड्रामा को जानते हो। फिर तुम रावण के वश होने से बेताले बन जाते हो। बाबा कहते हैं, मैं तुमको कितनी नॉलेज देता हूँ। सब कहते हैं, यह तो बिल्कुल नई नॉलेज है। सच और झूठ सिद्ध कर बताया जाता है। भारत ही सच खंड और झूठ खंड बनता है। सच खंड में सच ही होगा, झूठ खंड में झूठ का ही वार्तालाप है। अब जब तक तुमको सच की वार्तालाप ना मिले तो तुम जज कैसे करो? बाप कहते हैं, अब तुम जज करो कि मैं तुमको राइट समझाता हूँ या वह राइट समझाते हैं। तुम कहते हो, मैं आत्मा हूँ, मेरी आत्मा को क्यों तंग करते हो? आत्मा ही तंग होती है। आत्मा अलग हो जाती है तो कोई तकलीफ नहीं होती। शरीर के साथ ही आत्मा दुख सुख भोगती है। फिर निर्लेप क्यों कहते हो? परमात्मा के लिए भी कहते वह नाम रूप से न्यारा है। लेकिन जब परमात्मा कहते हो तो यह भी नाम हुआ ना। कोई बुदबुदा कहते हैं, कोई ज्योति स्वरूप कहते हैं, जानते कुछ भी नहीं। यह एक ही ड्रामा है जो रिपीट होता रहता है। हर एक एक्टर को अपना पार्ट बजाना है, एक ड्रामा है, एक रचयिता है। इन बातों को कोई जानते नहीं। वह तो समझते आकाश में यह जो स्टार्स हैं, उसमें भी दुनिया है। वहां भी जाकर हम लैंड करेंगे, प्लॉट खरीद करेंगे। अब वह सत्य है या जो बाप समझाते हैं वह सत्य है? बाप ही तो नॉलेजफुल मनुष्य सृष्टि का बीज रूप है।
कोई तो बीज होगा ना इस कल्प वृक्ष का। बाप समझाते हैं, वृक्ष भी एक ही है। यह वृक्ष अभी जर्जरीभूत अवस्था को पाया है। अब पुराना झाड़ हो गया है, फिर नया कलम लगता है, क्योंकि जो मुख्य देवी देवता धर्म है, वह प्रायलोप हो गया है। विस्तार तो सारा एक बीज का है ना। तो बाप कितनी अच्छी रीति बैठ समझाते हैं। फिर यह माया बिल्ली ज्योति बुझा देती है। तूफान लगने से कितने बड़े बड़े झाड़ गिर पड़ते हैं। लिखते हैं, बाबा, माया के तूफान बहुत आते हैं। इसको विघ्न भी कहा जाता है। बाप कहते हैं, बरोबर रावण की आसुरी संप्रदाय विघ्न डालती है। फिर पुकारते हैं, पुकारते पुकारते फिर माया के तूफान विकार में गिरा देते हैं। पुराने पुराने भी गिर पड़ते हैं। बाप कहते हैं, माया के तूफान तो आएंगे, परंतु तुम स्थैर्यम रहना, कभी किसको गुस्सा नहीं करना। कहते हैं, बाबा हमको क्रोध भूत ने जीत लिया। बाप कहते हैं, यह बॉक्सिंग है। घड़ी घड़ी गिरते रहेंगे तो कमजोर बन जाएंगे। तुमने तो विकारों का दान दिया है ना, दान देकर फिर वापस नहीं लेना। कोई भी प्रकार का दान देकर फिर वापस नहीं लिया जाता है। कहानी भी है ना, राजा हरिश्चंद्र ने दान दिया था। यह मिसाल बैठ बनाए हैं। हाँ, तो बाप कहते हैं, इंश्योर करना हो तो करो, नहीं करेंगे तो तुमको कुछ भी नहीं मिलेगा। वास्तव में दान की हुई चीज वापस हो नहीं सकती। समझो किसी ने दान किया मकान बनाने में, मकान बन गया, फिर वापस कैसे हो सकता? कन्या दान की, पैसे दिए, शादी हो गई, फिर वह वापस कैसे देंगे? दान की हुई चीज वापस आ नहीं सकती। तो बाप समझाते हैं, तुम बच्चों को कितनी खुशी होनी चाहिए। सब साधु संत आदि कहते हैं परमात्मा सर्वव्यापी है, नाम रूप से न्यारा है। अब नाम रूप से न्यारी कोई चीज होती नहीं। आकाश का भी नाम है ना, परमात्मा का सब नाम जपते हैं, शिवलिंग की प्रतिमा है, फिर नाम रूप से न्यारा क्यों कहते हो?
परंतु हठ से उतरते ही नहीं, इसलिए बाप ने समझाया है, पहले पहले कोई मिले तो पूछो, परम पिता परमात्मा से आपका क्या संबंध है? वह पिता हुआ ना। तुम बच्चे कहाँ भी सर्विस कर सकते हो, शिव के मंदिर में जाकर पूछो, तुम्हारा परम पिता परमात्मा से क्या संबंध है? सामने शिव का मंदिर खड़ा है, यह आपका क्या लगता है? पिता है। तो पिता कभी नाम रूप से न्यारा व सर्वव्यापी हो सकता है क्या? कितनी अच्छी अच्छी बातें समझने की हैं। पिता कहते हो तो जरूर उनका नाम रूप भी है। बंदगी करते हो, याद करते हो तो जरूर उनसे कुछ प्राप्ति होनी चाहिए। इन सब बातों को तुम्हारे में भी सब नहीं समझते हैं। भल यहाँ सम्मुख बैठे हैं, वह भी सब इतना निश्चय नहीं कर सकते। आज हैं, कल नहीं रहेंगे। तुम सुनेंगे फलाने चले गए, देखते हो कितने रफू चक्कर हो जाते हैं, तूफान में गिर पड़ते हैं। वास्तव में सारा ज्ञान तुम्हारी बुद्धि में रहता है। जैसे बाबा बीज है, उनकी बुद्धि में सारा ड्रामा का ज्ञान है। जो सिखाया है वह तुम्हारे पास भी है, जो तुम कोई को भी समझा सको। नंबरवार तो हैं, कोई की बुद्धि सतो है, कोई की रजो तमो। बाबा से कोई पूछे तो बाबा बता सकते हैं। यह ब्रह्मा भी कहते हैं, हम बता सकते हैं कि तुम्हारी बुद्धि सतो प्रधान है व रजो तमो है। सारा सर्विस के ऊपर मदार है। कोई को ज्ञान की अच्छी धारणा होती है तो कहेंगे सतो प्रधान बुद्धि है। हरेक खुद भी समझ सकते हैं कि मैं क्या करता हूँ। पूछते हैं, बाबा हमारी कोई भूल है? बाबा कहेंगे, नंबर वन भूल तो यह है जो तुम सर्विस नहीं करते हो, जिस कारण पद भ्रष्ट हो जाएगा। सर्विस तो देखने में आती है ना। कितना समझाया जाता है कि मंदिरों आदि में जाकर समझाओ। भल गपोड़ा मारते हैं, हम सर्विस बहुत कर सकते हैं, परंतु बाबा जानते हैं कि यह सर्विस कर नहीं सकते हैं। है बहुत सहज, झाड़ ड्रामा का ज्ञान बहुत सहज है। सिर्फ पूछा जाता है, परम पिता परमात्मा से आपका क्या संबंध है?
बाप है तो वर्षा जरूर मिलना चाहिए। जरूर उनके तुम बच्चे हो, उनसे वर्षा मिला होगा जो अब गंवाया है। हमने भी गंवाया हुआ वर्षा फिर से पाया है। निश्चय होने से झट वर्षा पाने लग पड़ेंगे, परंतु किसकी तकदीर में नहीं है तो मानेंगे भी नहीं, तदबीर कर नहीं सकते। यह भी जानते हैं वह बाबा है अंतर्यामी, मैं हूँ बाहरयामी। ऐसे नहीं सारी दुनिया के अंदर क्या है वह बैठकर बताएंगे। हाँ, यह जानते हैं कि सबके अंदर पांच भूत प्रवेश हैं, इसलिए कहते हैं रावण सर्वव्यापी है। तुमने अभी भूतों का दान दिया ही नहीं, पुरानी दुनिया के देह सहित सब संबंध से बुद्धि योग निकाल एक बाप को याद करने में ही बड़ी मेहनत है। यह मेहनत रात को अच्छी रीति हो सकती है। अभी से प्रैक्टिस करेंगे तब याद कर सकेंगे, तो अमृत वेले का असर अच्छा चलेगा। सवेरे जागना पड़े, सवेरे सवेरे उठकर भक्ति मार्ग में माला फेरते हैं। कोई राम राम जपते हैं, कोई क्या जपते हैं, अनेक मंत्र हैं। काशी का पंडित होगा तो कहेगा शिव शिव कहो। सन्यासी आदि सब लोग भक्त हैं। साधु साधना करते हैं, घर बार छोड़ जंगल में जाते हैं। यह भी साधना है ना। हठ योग मार्ग भी ड्रामा में है। यह तो जानना चाहिए कि स्वर्ग का आदि सनातन देवी देवता धर्म कहाँ चला गया। देवताओं की पूजा करते हैं, परंतु यह नहीं जानते हम किस धर्म के हैं। हम भी पूजा लक्ष्मी नारायण की करते थे, धर्म फिर हिंदू कह देते थे। अभी तो हम लिखते हैं हमारा ब्राह्मण अथवा देवी देवता धर्म है, फिर भी वह हिंदू लिख देते, क्योंकि भारतवासी सब हिंदू हैं। मुसलमानों का अलग लिखेंगे, बाकी सब हिंदुओं की लाइन में आ जाते हैं। यह वंडरफुल राज है।
अब तुम्हारी बुद्धि में बेहद की नॉलेज है। इस सृष्टि चक्र को ड्रामा ही कहेंगे। ड्रामा रिपीट होता है, नाटक नहीं। उस नाटक में कोई एक्टर ना हो तो बदले में कोई और एक्टर डाल देते हैं। कोई बीमार हो तो रिप्लेस कर देंगे। चैतन्य नाटक होते हैं, इनको नाटक भी नहीं, इनको ड्रामा फ़िल्म कहेंगे। इनमें कोई चेंज नहीं हो सकती। मनुष्य कहते हैं, हम मुक्ति को पाएँ, परंतु ड्रामा में यह चेंज हो नहीं सकती। यह कोई नहीं जानते कि यह ड्रामा है, इससे कोई निकल नहीं सकता। यह बड़ी समझने की बातें हैं। है भी पुराना, अनेक बार पार्ट बजाया है, चक्कर लगाया है। इन बातों को कोई समझने की भी कोशिश नहीं करते। समझते भी हैं कि बरोबर एक गॉड है और यह वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी रिपीट होती है। परंतु जानने की कोशिश करें उसकी फुर्सत नहीं है। पुराने बच्चों की ही बुद्धि में नहीं रहता, तूफ़ान लगते रहते हैं। आगे चल वृद्धि को पाते रहेंगे। बहुत आएँगे, समझने की कोशिश करेंगे। मौत जब नज़दीक आएगा तब जल्दी समझेंगे। तुम तो कहते हो कि विनाश आया कि आया, इनसे पहले वर्षा लेना है। फिर तुम कहेंगे कितना देरी से आए हो। अभी तो रात दिन योग में रहो, तब विकर्म विनाश हो। विकर्म बहुत हैं, टाइम लगता है, इनको भी कितना समय लगा है। अब तक पॉइंट्स रही हुई हैं, हम तो ढिंडोरा पीटते आए हैं कि मौत आया कि आया। जैसे शेर की एक कहानी है ना, वह समझते यह गपोड़ा मारते हैं। एक दिन विनाश तो आ ही जाएगा, फिर भागेंगे, परंतु टू लेट। है यह बेहद की बात, फिर इनसे वह कहानियाँ बना दी हैं। विकर्म विनाश के लिए योग अग्नि बहुत चाहिए। हाँ, नए नए बहुत ऐसे भी निकलेंगे जो पुरानों से भी तीखे जाएँगे। मार्जिन है। बाप कहते हैं, भल घर में रहते हुए रात को जागो।
जितना जो दौड़े, भल रात को नींद भी नहीं करो, बहुत तीखे जाएंगे। यह कितनी तरावट की नॉलेज है। बेड़ा ही पार हो जाता है, सब कामनाएं सिद्ध हो जाती हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार। पहला, विनाश के पहले बाप से पूरा पूरा वर्षा लेना है। रात दिन योग में रह विकर्म विनाश कर नंबर आगे लेना है। दूसरा, देह सहित पुरानी दुनिया के सब संबंधों को बुद्धि से भूल एक बाप को याद करना है। जो चीज दान दे दी उसे वापस नहीं लेना है। वरदान, संकल्प रूपी बीज द्वारा वाणी और कर्म में सिद्धि प्राप्त करने वाले सिद्धि स्वरूप भव। बुद्धि में जो संकल्प आते हैं वह संकल्प हैं बीज। वाचा और कर्मणा बीज का विस्तार है। अगर संकल्प अर्थात बीज को त्रिकालदर्शी स्थिति में स्थित होकर चेक करो, शक्तिशाली बनाओ, तो वाणी और कर्म में स्वतः ही सहज सफलता है ही। यदि बीज शक्तिशाली नहीं होता तो वाणी और कर्म में भी सिद्धि की शक्ति नहीं रहती। जरूर चैतन्य में सिद्धि स्वरूप बने हो, तब तो जड़ चित्रों द्वारा भी और आत्माएं सिद्धि प्राप्त करती हैं। स्लोगन, योग अग्नि से व्यर्थ के किचड़े को जला दो तो बुद्धि स्वच्छ बन जाएगी। लवलीन स्थिति का अनुभव, समय प्रमाण लव और लॉ दोनों का बैलेंस चाहिए। लॉ में भी लव महसूस हो, इसके लिए आत्मिक प्यार की मूर्ति बनो, तब हर समस्या को हल करने में सहयोगी बन सकेंगे। शिक्षा के साथ सहयोग देना ही आत्मिक प्यार की मूर्ति बनना है।
ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.